दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Advocate D.P.Pandey और आज के इस सीरीज में हम जानेंगे कि Cr.P.C. की धारा तिरसठ क्या है। Cr.P.C. की धारा दोस्तों तिरसठ कहती है कि निगमित निकायों एवं सोसाइटी पर समन की तामील। पिछली वीडियो में हम लोग जाने थे सेक्शन इकसठ और बासठ, जिसमें इकसठ में बताया गया था कि समन का प्रारूप कैसा होता है, उसमें क्या कहा गया है, और सेक्शन बासठ में बताया गया था कि समन की तामील कैसे कराई जाए। तो आगे इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर कोई निगम है, कोई सोसाइटी है, कोई निगम का मतलब किसी पालिका, नगर पालिका, पंचायत, कोई ट्रस्ट है, कोई कंपनी है, कोई सोसाइटी है, तो उसमें कैसे समन को तामील कराया जाएगा। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो Cr.P.C. की लैंग्वेज है धारा तिरसठ की, वो क्या कहती है, उसके बाद आगे इस पर हम बात करेंगे। किसी निगम पर समन की तामील निगम के सचिव, स्थानीय प्रबंधक या अन्य प्रधान प्राधिकारी पर तामील करके की जा सकती है, या भारत में निगम के मुख्य अधिकारी के पते पर रजिस्ट्रीकृत डाक द्वारा भेजे गए पत्र द्वारा भी की जा सकती है, जिस दशा में तामील तब हुई समझी जाएगी जब डाक के साधारण रूप से वह पत्र पहुंचता है। ये धारा कहती है कि समन का तामील जो निगम के सचिव हैं, जो उसके प्रधान सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं, जो भी हैं, उसके जो अथॉरिटी है, या कोई कंपनी है तो उसके बोर्ड के मेंबर हैं, डायरेक्टर हैं, कोई सोसाइटी है तो उस सोसाइटी के चेयरमैन, जो भी कुछ हैं, उनको भी तामील करा के की जा सकती है, या इस तरह से भी करा कराई जा सकती है कि उनके पते पर पोस्टल एड्रेस पे भेजकर एक पंजीकृत डाक से भी वो समन को भेजकर तामील कराई जा सकती है, लेकिन वह तब तामील मानी जाएगी जब वह डाक उनके तक पहुंच जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि जो सोसाइटी, निगम और कंपनियां होती हैं, ये खुद सिग्नेचर नहीं कर सकती, और इन इसलिए इनके जो संचालक होते हैं, इनके जो डायरेक्टर होते हैं, इनके जो चेयरमैन होते हैं, प्रबंधक होते हैं, जो प्रधान सचिव होते हैं, जो कुछ भी हैं, उनको उनके द्वारा उन पर समन की तामील अगर उनको सूचना दे दी जाती है तो माना जाएगा कि वो समन का तामील हो गया है, और उनके हस्ताक्षर उस दूसरे कॉपी पे, जो समन की दूसरी कॉपी होती है, क्योंकि समन दो कॉपियों में होता है, तो दूसरी कॉपी के पृष्ठ भाग पर उनके हस्ताक्षर भी ले लिए जाते हैं कि उस निगम सोसाइटी का कौन व्यक्ति है जो समन को तामील किया है। इस धारा में जो निगम शब्द लाया गया है, तो निगम शब्द का मतलब है किसी निगमित कंपनी से, और जो सोसाइटी की बात की गई है तो वह सोसाइटी राष्ट्रीयकृत अधिनियम 1860 के अंतर्गत वो सोसाइटी भी है। तो मुझे यकीन है कि इस वीडियो से बहुत कुछ समझ में आ गया होगा कि निगमित निकायों को और सोसाइटियों को समन की तामील कैसे कराई जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगली वीडियो हम अगले सेक्शन पे लेके आएंगे। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।